हमारे पेरेंट्स, हमारे माँ बाप हमेशा ही हमारा अच्छा चाहते हैं एंड इसी वजह से वो हमें बचपन से ही ऐसी चीज़ें बताते रहते हैं जो हमें करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए एंड जो हमारे फ्यूचर के लिए अच्छी है या ख़राब। लेकिन फिर भी बचपन में ना चाहते हुए भी बच्चे कुछ ऐसी नादानियाँ कर देते हैं जिसका आउटपुट, जिसका भुगतान उन्हें शायद अपनी पूरी ज़िंदगी करना पड़ जाए। आज की स्टोरी होने वाली है रोनित के बारे में एंड ये स्टोरी छः साल पुरानी है, यानी कि दो हज़ार अट्ठारह की। हर किसी बच्चे के माँ बाप चाहते हैं कि उसका बच्चा सही सलामत अगर कहीं जाए तो वो सही सलामत घर भी लौट जाए एंड इसी के चलते हर किसी के पेरेंट्स अपने बच्चे को ये चीज़ समझाते रहते हैं कि अगर कोई भी तुम्हें रास्ते में बुलाए, कोई भी अनजान तुम्हें रास्ते में बुलाए या फिर कुछ भी खाने को दे तो बिल्कुल भी एक्सेप्ट मत करना एंड वहाँ से भाग कर अपने घर आ जाना, क्योंकि आजकल का ज़माना काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। रोनित एक ग्यारह साल का लड़का था जो सेवन्थ स्टैंडर्ड में पढ़ता था एंड वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा था पढ़ाई में भी एंड बहुत ज़्यादा दिल का साफ भी था। एक दिन रोनित अपने ट्यूशन से घर आ रहा था। रोनित को अपने ट्यूशन से घर आने के लिए एक बस पकड़नी होती है जो रोनित के ट्यूशन के पास वाले बस स्टैंड पर आती है एंड उसे पकड़कर रोनित डायरेक्ट अपने घर पहुंच जाता था। एक दिन रोनित के साथ कुछ ऐसा हुआ जो आज छः साल बाद भी उसे बहुत ज़्यादा परेशान करती है। रोनित अपने ट्यूशन से एक टेस्ट दे के आ रहा था एंड वो काफ़ी ज़्यादा खुश था क्योंकि वो पढ़ाई में तो अच्छा था ही, इसलिए उसका टेस्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा गया था। एंड जब रोनित घर आने के लिए बस स्टॉप पे गया तो उसको एक चीज़ काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंज लगी कि आज बस स्टॉप पूरा का पूरा खाली पड़ा हुआ है। यूजुअली ऐसा नहीं होता था, आम तौर पर काफ़ी ज़्यादा भीड़ लगी रहती थी क्योंकि रोनित सात बजे बस स्टैंड पर खड़ा होता था एंड उस टाइम काफ़ी लोग ऑफिस से घर आ रहे होते थे। आज के दिन, जिस दिन रोनित के साथ ये वाला इंसिडेंट हुआ, रोनित साढ़े छः से सात बजे के बीच में बस स्टैंड पर खड़ा था, बट स्टिल वहाँ पर कोई भी नहीं था। सिर्फ तेज़ हवाएं चल रही थी और एक सुनसान रास्ता दिख रहा था। काफ़ी ज़्यादा लेट हो गया था बट बस नहीं आ रही थी एंड रोनित ने एक चीज़ नोटिस करी कि बस स्टैंड पर, बस स्टैंड की सीट पे एक बूढ़ी सी औरत बैठी हुई है जिसने अपना सर अपने बालों से ढका हुआ है।
एंड जब रोनित ने उसे देखा तो उसको एक चीज़ काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंज लगी कि वो बूढ़ी औरत रो रही थी। एंड जब उसके रोने की आवाज़ आ रही थी तो रोनित ने सोचा कि एक बार वो उसे जाकर पूछ ले कि क्या हुआ। जब रोनित उसकी तरफ जा रहा था तो उसको वही थॉट आया जो उसके पेरेंट्स उसे बोलते थे कि रास्ते में अगर कोई भी अनजान दिखे या तुम्हें बुलाए तो कभी भी उसकी तरफ मत जाना। बट स्टिल रोनित ने इंसानियत के नाते अपनी बैग से अपनी वाटर बॉटल, अपनी पानी की बोतल निकाली एंड उस बूढ़ी औरत की तरफ चला गया। एंड रोनित ने उससे पूछा कि आपको पानी पीना है? तो उस बूढ़ी औरत के आंसू बंद हो गए एंड उसने रोना बंद कर दिया। एंड पाँच मिनट तक खाली वहाँ पर साइलेंस था। ये चीज़ देखकर रोनित को काफ़ी ज़्यादा अजीब लगा एंड वो थोड़ा सा डरने लग गया था। रोनित पीछे हटा एंड जैसे ही रोनित पीछे हटा वैसे ही वो बूढ़ी औरत खड़ी हुई एंड उसने अपने बाल पीछे करे। तो उसकी शक्ल देखकर रोनित काफ़ी ज़्यादा डर गया था क्योंकि उसकी शक्ल बहुत ज़्यादा क्रीपी थी एंड बहुत ज़्यादा वियर्ड थी। उसके चेहरे पर बहुत ज़्यादा कट्स लगे हुए थे एंड बहुत जगह पर खून के निशान थे एंड उसका पूरा का पूरा चेहरा पीला पड़ा हुआ था। उसके कपड़े भी थोड़े से फटे और पुराने से थे। एंड वो अचानक से रोनित को देखकर चिल्लाने लगी कि मेरा पति कहाँ है, तुमने ही उसे मारा है ना, मेरा पति मेरा पति लौटा दो वरना तुम्हारे साथ बहुत बुरा होगा। एंड इसी चीज़ को ये औरत काफ़ी बार रिपीट करे जा रही थी। जब रोनित ने ये चीज़ सुनी तो उसको लगा कि शायद ये कोई पागल औरत है या फिर मेंटली अनस्टेबल है। एंड तभी रोनित ने उसके पैरों की तरफ देखा एंड वो देखकर उसके होश उड़ गए। रोनित ने देखा कि उसके पैर पूरे के पूरे पीछे मुड़े हुए थे। ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा वियर्ड थी। पहले तो रोनित को लगा कि शायद वो कोई पागल औरत है तो वो चुपचाप वहाँ से निकल जाता, बट ये चीज़ देखकर कि उसके पैर पूरे के पूरे पीछे मुड़े हुए हैं, रोनित की सांसें तेज़ हो गई एंड उसने बिना कुछ सोचे अपनी वाटर बॉटल, अपनी पानी की बोतल नीचे फेंकी एंड वो डायरेक्ट पीछे मुड़कर भागने लग गया। बस बहुत देर तक नहीं आ रही थी इसलिए रोनित डायरेक्ट कहीं दूर भागा एंड वहाँ से ही उसने रिक्शा पकड़ा एंड वो अपने घर चला गया। जब रोनित घर गया तो उसने अपने पेरेंट्स को इस इंसिडेंट के बारे में बताया ही नहीं, क्योंकि उसे लग रहा था कि अगर वो अपने पेरेंट्स को इसके बारे में बताएगा तो उसके ही पेरेंट्स उसे डांटेंगे कि तुम उसके पास क्यों ही गए। इसलिए रोनित ने ये चीज़ अपने पेरेंट्स को डिस्क्राइब ही नहीं करी। <clears throat> रोनित पूरी रात यही सोचता रहा कि आखिर ऐसा क्यों था, आखिर वो कौन थी एंड आज बस स्टॉप पे कोई क्यों नहीं था, उसके पैर पीछे क्यों थे। ये सारी चीज़ें रोनित के दिमाग में चल रही थी।
जब रोनित रात को सोने के लिए चला गया तो तकरीबन ढाई से तीन बजे रोनित की नींद अचानक से खुली एंड जब उसकी नींद खुली तो उसके कानों में ऐसी आवाज़ पड़ रही थी जो उसने पहले कहीं सुनी हुई थी। उसको ऐसा लगा कि शायद ये वही आवाज़ है जो उस बस स्टॉप पर आ रही थी, उस बूढ़ी औरत के रोने की। ये सुनते ही रोनित झंझोड़ के रह गया एंड जैसे ही वो उठ उठ के बैठा वैसे उसने देखा कि वही बस स्टॉप वाली बूढ़ी सी औरत उसके बेड के कोने में बैठी हुई है एंड रो रही है। एंड जैसे ही रोनित और उस बूढ़ी औरत के आई कांटेक्ट होता है, वो बूढ़ी औरत एक बहुत ही अजीब तरीके से हंसने लग जाती है। रोनित काफ़ी ज़्यादा डर जाता है एंड उसके दिमाग में कुछ भी नहीं आ रहा होता है। एंड जैसे ही रोनित उसको देखता है, वो सीधा रोनित के चेस्ट पर आके बैठ जाती है एंड उसका गला अपने हाथों से दबाने लग जाती है एंड बोलती है कि तुमने ही मेरे पति को मारा है ना, अब मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। रोनित काफ़ी तेज़ तेज़ चिल्लाने लग जाता है। जैसे रोनित चिल्लाता है, उसकी मम्मी और उसके पापा भाग के उसके रूम में आते हैं एंड वहाँ की लाइट्स ऑन करते हैं। जैसे ही रूम की लाइट्स ऑन होती है, रोनित देखता है कि उसके रूम में कोई भी नहीं है उसके मम्मी पापा और उसके अलावा। एंड फिर से रोनित काफ़ी ज़्यादा डर, डर जाता है। एंड तब जाके रोनित अपनी ये सारी इंसिडेंट जो उस दिन हुए थे अपने पेरेंट्स को बताता है। उसके पेरेंट्स थोड़ा सा उसे डांटते हैं कि आखिर वो क्यों गया, बट स्टिल वो उसे समझाते हैं कि ये सब तुम्हारा सिर्फ एक बुरा सपना हो सकता है, तो डरो मत एंड सो जाओ। बट स्टिल रोनित काफ़ी ज़्यादा डर गया था, तो वो आज की रात अपने पेरेंट्स के साथ ही सो रहा था। अभी बात यहाँ पर ख़त्म नहीं हुई थी। उनके पेरेंट्स को तो लग रहा था कि ये एक अजीब सपना है या बुरा सपना होगा, क्योंकि रोनित काफ़ी ज़्यादा सोच रहा था। बट ये सपना अब रोनित को रोज़ आने लग गया था। एक दिन, दो दिन, एक हफ्ते, दो हफ्ते, एंड ये सिलसिला चलता रहा पूरे दो महीने तक। एंड बात तो तब सीरियस हो गई थी जब रोनित के पेरेंट्स को रोनित के गर्दन पर, रोनित के गले पर ऐसे निशान दिखने लग गए थे मानो कोई सही में रोनित का गला दबाता हो। उसके पूरे गले पे रेड रेड निशान हो गए थे एंड काफ़ी ज़्यादा स्वेलिंग होने लग गई थी। जब उन्होंने ये चीज़ किसी पंडित को दिखाई या फिर किसी प्रीस्ट को दिखाई तो उन्होंने बताया कि मे बी रोनित के ऊपर कोई बुरा साया चढ़ चुका हो। एंड काफ़ी ज़्यादा पूजा पाठ एंड जो भी रिचुअल्स वगैरह होते हैं उसके बाद ये चीज़ थोड़ी कम हुई। रोनित आज भी कहता है छः साल बाद जब उसने स्टोरी भेजी कि आज भी ये चीज़ पूरी तरीके से ख़त्म नहीं हुई है। कभी कभी साल में दो तीन बार उसके साथ ये इंसिडेंट ज़रूर होता है। उसे वो सेम फीलिंग आती है कि वो बूढ़ी औरत उसके चेस्ट पे चढ़ के उसका गला दबाती है एंड उसे बोलती है कि तुमने मेरे पति को मारा है ना, अब मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। इसके पीछे की क्या मिस्ट्री है, क्या राज है, ये आज तक ना रोनित को पता लगी है ना किसी और को। एंड रोनित अभी भी रिग्रेट करता है कि वो उस दिन बस स्टॉप पे उस बूढ़ी औरत के पास क्यों गया। एंड उसे अपने पेरेंट्स की वो बात हमेशा याद आती है कि कभी भी किसी अनजान इंसान या अनजान पर्सन के आसपास नहीं जाना, क्योंकि आजकल की दुनिया काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है एंड तुम्हारे साथ कब कैसा इंसिडेंट हो जाए इसकी कोई भी गारंटी नहीं है। I hope आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी होगी एंड ये स्टोरी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगी होगी। मैंने अपना हंड्रेड परसेंट दिया है इस स्टोरी को एक इंटरेस्टिंग वे में पोर्ट्रे करने का, तो I hope आपको पसंद आया होगा। एंड if पसंद आया तो यार प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। हमें इस महीने हमारे पाँच सौ सब्सक्राइबर्स का टारगेट ज़रूर पूरा करना है। Thank you for so much. आपने इतना ज़्यादा प्यार दिखाया पिछली वीडियो में, एक दिन में ही चार सौ प्लस व्यूज़ हो गए थे, तो thank you so much. इस वीडियो पर भी इतना प्यार दिखाना, शेयर करना, सब्सक्राइब कर देना। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।